एकवाल डेहरा बाबा नानक वेच सतसंग हो रहा सी शिरी लखमे चंजी दे पोतरे बाबा मेहर चंजी एक बहुडदे द्रख थेट बैठे होई सन होर काफी संगत औना दे कोल बैठी होई सी गोर मारग दे बचन बिलास हो रहे सन कोई बचन बिलास करदें करदें बाबा मेहर चंजी ने सारी संगत दे चात पई बचन संगत दे ही चल रहे सन के इनसान जहो जही संगत करदा है ओहो जहा ही इनसान बन जानदा है अगर कुछ समा चोर दी संगत किती जावे ता चोरी करनदा पेत मिल जानदा है ते चोरी करन दी आदत बन जानती है जे जुवारिय दी संगत किती जाए ता जुवा खेटन दी आदत बन जानती है अफिमी पोस्ती दी संगत किती जाए ता अफिमी पोस्ती बन जानता है अगर जे कोई विशे विकारी दी संगत करे तां विशे विकारी बन जानदा है अगर किसे वजीर मंत्री पर दांदी संगत करदा है तां सरकारी कनूना दा जानकार बन जानदा है एक दूसरे वजीर पर दांद मंत्री दा जानू हो जानदा है ते मिलापी हो जानदा है सो ऐसे ही तरह अगर किसे महापुर्शा, गुणी ग्यानी, कथा वाचक दा संगी हो जाईए, ता ओदेवर का ही रंग चड़ जानदा है, ते राब दा प्यारा मितर बन जानदा है, पगती सिमरन करनदा चेटकी बन जानदा है, दरगा दा पागी बन जानदा है, ओस मलक दे नाड एकमिक होके अपेद हो जानदा है, ऐसे उपदेशदी वारता चल रही सी, के अचानक ही साथसंग दरवार वेच एक जखमी कबूतर, जो के तडफ रहा सी, ओओ आके डिग पया, बाबा मेहर चंद जी दे मोखतों, अचानक ही बोलतीर वांगर छुट गया, के एह किस पापी ने जुल्म कर दता है, बेदोशे या ते बेजवान जीवदी हत्या किसने किती है, अजे कबूतर तडफी रहा सी, जान टोट रही सी, के उसनों वेके बाबा मेहर चंद जी सहार ना सके, मोखतों फेर एह तिखा तीर छुट गया, के जिसने एह कहर कीता है, ओवी इस दे ही तरह तडफेगा, ते उस दे वी इस तरह ही जान खुसेगी, बस एक एंड दी देर होई, के कारवेची पणा वर्त गया, जो के बाबे मेहर चंद जी दे अपने ही सहभजादे ने, अचानक ही कबूतर नों गुलेला मार के सिड़ दता सी, सहभजादा मानक मेहर चंद उस कबूतर दी तरह ही अचानक पीड़ दे नाल तडफन लग पए, के एक ही हो गया, फिर वैदनों बलाया गया, दवाई दिती गई, पर कुछ भी फर्क ना पया, उसे ही तरह तडफ रया सी, फिर बहुत सारे आदमी, बाबा मेहर चंद जी वाल खबर देन वा है, जान खुस रही है, जल्दी चलो, ते चल के पता करो, इन्नी गल सारी संगत विच फैल गई, ते हाहा कर माच गई, के एक ही हो गया, सारे ही कारवाल नों ना ठुठे, बाबा तरम चंद जी दे सहब जादे, बाबा मेहर चंद जी भी कारा अपुजे, ते अपने सहब ज दे मानक चंद जी नों तरडफदा देखके, रता भी चंद विच नी आये, ते आख्या के इसने एथे ही करनी दा फल पालेया है, साड़े पिता लखमी चंद जी तां, दरगा दे विच लेखा देन वास्ते चले गई सन, ते मेरे बाबा जी, बाबा शिरी चंद जी ने, सा के साड़े वड़े, सचे पाशा, तनशेरी गुर्नानक पाशा जी ने, जगदे कोने कोने ते पहुँच के, दुखी जगदा उदार किता है, गरिस्ती हो के भी, उस प्रबुदी रजा नों परवान किता है, गरिस्ती हुंद्यां भी, एक त्याग दा सबूत दे के, कर्व खाया है, जदो साड़े बाबे लखिमे चांजी शिकार करके वापस आ रहे सी, ता असी वड़े बाबा शिरी चांजी तो सुनया है, के तु चंगा नहीं किता, ए लेखा देना पवेगा, आपने किते दा फाल पोगतना पवेगा, सो एक दाम त्यारी कर लई, ते लेखा द लेखा देन नू रवाना हो गए, साड़ी वड़ी दादी आते साड़े पिता तरमचान जीनू कोड़े ते बठा के उडारी मार के, चार जोजन दी हुन चाईते जा पोंचे, फिर साड़े सतकार योग बाबा जी, बाबा शीरी चांजी ने, चार जोजन ही अपनी बावद आके साटे पिता तरमचन जी नो उतार के तर्थी ते लेंदा ते पिता जी दी परविरिश भी आप ही किती ते बेदी बंस नो इस जगत ते पर फुलेद किता सो असी ओसे ही आंश दी पैदाईश हां असी ऐसे कहरा नो सहार नी सकदे एह कबूतर विता किसे दी आंशी है एसे ही तरह उस दे माता पिता नो विता दुख होया ही होवेगा जैसे कि महराजा दशरत ने दूसरे दे बच्चे सरवन नो तीर नाल मार के मार दिता सी उस दे माता पिता अंधली ते अंधले ने दसरत नो शराब दे शड़या कि जिस तरह तुँ इस ते जुलम किता है उस तरह ही तेरे नाल भी होवेगा साड़े जीवन सहरे नो तीर मार के विन्या है एसे ही तरह तुभी पुत्रां दे व्योग विच तडफ तडफ के मरेंगा इस राब देखे ओह आप भी रो रो के खतम होगे सन की जिस तरह उस कबुत्र दे माता पिता अते सर्वन दे माता पिता ने अपने बचे अंधर दुखनों सेंड कर ले होगेगा असी इनसान होके भी सेंड करांगे ताहीं असी ओस प्रबुधी रज़ा मन सक दे हाँ जद सब ना ने बचन सुने ता सब दे सब देलगीर हो गए अब सोस अंदर चेहरे फूख हो गए ते सारे उदास होके अपने करानों तोर गए के होणसी की कर सक दे हाँ ओदर जद मेहर चन्द ने अपनी सुपतनी वाल विख्या के एता जार नी रही बच्चे दे वरलाब कर रही है ता फिर मेहरा वेचा के कैन लगे के तुसी जल्दी ही बाठ साब चले जाओ अते जगत गुरु बाबा शिरी चन्जी कोड एस पानिदा ब्रतांत सुना देओ फिर सारे रिष्टेदाराद बाठ साबनू अठ दोडे जाके बाबा शिरी चन्जी नू आध तों अंध तक सारा ब्रतांत सुना देटा ओधर ता तडफ रहा सहब जादा प्राण त्या गया सी पर एदर जगत गुरु पगवान बाबा शिरी चन्जी फिर पुत्रां दे साबनू ती रई दिलासा देता ते जाल पाणी भी शिरी कमलिया जी नू कहके पड़ाया ते बाबा जी ने अपने हत्थों एक फाल देके शिरी महर चांजी दी सुपत्नी नू पुत्र दा बार देके आख्या के ए छाक लवे कुझ समय बाद उस दी कुखों साड़ी अनायत पुत्र जनमेगा उस दा नाम अनायत चंद रख लेना सो सास अंगजी इस तरह दस महिनया तो बाद फिर बाबा शीरी चांजी दे वारनाड शीरी मेहर चांजी दे गिराय विखे पुतर ने जनम लेया जिस दा नाम अनायत चंद रख्या गया जिस दी एह बेदी बंस शीरी डेहरा बाबा नानक विच चल रही है जो के परताख है सो जिस बहुड थले कबूतर दी वारता होई सी ओथे बहुड दी चाया हेट ए अस्थान अजभी कायम है ते बहुत पारी संगरताण के के ओधियां जोता जो गौधियां हन ते अपनियां मनों काम नामा पूरियां कर दी है तन गुरु नानक देव सहेब जी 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 हुईया पुला चुकादी खेमा बक्षनी जी दासनों आगया देओ वाह गुरु जी का खाल सा वाह गुरु जी की फते कि वाह खाल फो कि रिदृ।